कई लोगों ने आपको इस घोटाले के बारे में बहुत कुछ बताया है। मैं अगर उसको एक संक्षिप्त तरीके से रखने की कोशिश करूं तो घोटाला ये है। दो हज़ार चार के करीब, देखिए हमारे, क्योंकि कई रक्षा के घोटाले हो चुके हैं, बोफोर्स भी हुआ और भी हुए, तो इस वजह से सरकार ने एक बहुत डिटेल्ड रूल बनाए थे कि जब भी कोई रक्षा सौदा होता है तो उसके पहले क्या-क्या प्रक्रिया होनी चाहिए। और उस प्रक्रिया में ये लिखा था कि पहले तो एयरफोर्स या आर्मी या नेवी, जिसको भी कोई चीज़ चाहिए रक्षा की, वो बताएगा कि उनको क्या चाहिए, कितना चाहिए। उसके बाद फिर मामला जाता है एक कमेटी के पास, जिसको कैटेगराइजेशन कमेटी कहते हैं, जो ये तय करता है कि अच्छा ये चीज़ अगर ख़रीदनी है तो कहाँ से ख़रीदी जाए, क्या हिंदुस्तान से ख़रीदी जा सकती है या बाहर से ही ख़रीदनी पड़ेगी, या फिर कुछ बाहर से कुछ हिंदुस्तान से। उसके बाद मामला जाता है एक defence acquisition council के पास। वो एक और बड़ी कमेटी होती है जिसमें प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, कई लोग होते हैं। वो लोग फिर तय करते हैं कि अच्छा क्या खरीदना है, कितना खरीदना है, कहाँ से खरीदना है। अब ये पूरी प्रक्रिया Rafale सौदे में दो हज़ार चार के करीब शुरू हुई और दो हज़ार सात तक ये defence acquisition council ने ये बोल दिया कि हमको एक सौ छब्बीस, क्योंकि एयरफोर्स ने बोला हमको एक सौ छब्बीस हवाई जहाज़ चाहिए, defence acquisition council और कैटेगराइजेशन कमेटी ने ये बोला कि हाँ ठीक है एक सौ छब्बीस आएंगे, लेकिन इसमें से अट्ठारह तो और बाहर से भी खरीदने होंगे क्योंकि हिंदुस्तान में अभी टेक्नोलॉजी उतनी एडवांस नहीं है, लेकिन अट्ठारह ही बाहर से खरीदे जाएंगे। उसके बाद जिस कंपनी से ये अट्ठारह खरीदे जाएंगे उसको टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करनी पड़ेगी। हमारी जो कंपनी है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, उसको टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करनी होगी, जिससे कि बाकी एक सौ आठ हिंदुस्तान में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स की फैक्ट्री में बन सकें। इस आधार पर टेंडर दो हज़ार सात में इशू हुए, जिसको request for purchase कहते हैं। उसके बाद छह कंपनियों ने टेंडर भरे, जिसमें डेसॉल्ट भी एक थी।
उसके बाद एयरफोर्स ने कई साल तक उसके टेक्निकल ट्रायल्स किए ये छहों कंपनियों के, और उसमें से दो को उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया कि ये दो कंपनियां ऐसी हैं, एक ये डेसॉल्ट और एक यूरोफाइटर जो कि एक टाइफून हवाई जहाज़ बनाती थी, कि ये दोनों ठीक हैं हमारे लिए, ये दोनों हवाई जहाज़। तो उनके फिर फाइनेंशियल बिड खोले गए कि भाई कितने दाम में वो लोग देने को तैयार हैं। तो उसमें ये देखा गया कि डेसॉल्ट कंपनी कम दाम में देने के लिए तैयार थी, तो उनको एल वन डिक्लेयर करके उसके बाद फिर प्राइस नेगोशिएशन शुरू हुए दो हज़ार बारह में डेसॉल्ट कंपनी के साथ। नेगोशिएशन तीन साल तक चलते रहे। नई सरकार आ गई दो हज़ार चौदह में, उसके साथ भी चलते रहे। मार्च पच्चीस मार्च दो हज़ार पंद्रह को फ्रांस में डेसॉल्ट कंपनी के दफ्तर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के आला अफसर भी प्रेजेंट थे, इंडियन एयरफोर्स के आला अफसर भी प्रेजेंट थे और डेसॉल्ट के आला अफसर भी प्रेजेंट थे। सब ने मिलकर वहाँ ये बोला कि ये जो सौदा हो रहा है एक सौ छब्बीस हवाई जहाज़ का, ये अब करीब करीब कंप्लीट हो गया है, पचानवे परसेंट कंप्लीट है, और हम आगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के साथ डेसॉल्ट कंपनी मिलकर हिंदुस्तान में हवाई जहाज़ बनाने बनाना जल्दी शुरू करने वाली है। पच्चीस मार्च दो हज़ार पंद्रह, आठ अप्रैल दो हज़ार पंद्रह प्रधानमंत्री फ्रांस जा रहे हैं, अगले दिन जाने वाले हैं, और जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग करी दिल्ली में, जिसमें बोला कि प्रधानमंत्री फ्रांस जा रहे हैं और ये कई चीज़ों पर बात होगी और एक ये Rafale के सौदे पर भी बात होगी और आशा है कि ये अब सौदा आगे बढ़कर कंक्लूड हो जाएगा। यही वाला एक सौ छब्बीस हवाई जहाज़ का, जिसमें एक सौ आठ हिंदुस्तान में बनने हैं और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होनी है। अब प्रधानमंत्री दस तारीख को वहाँ पहुँचते हैं। दस तारीख की सुबह वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं फ्रांस के, फ्रांसवा होलैंड, उनसे पूछा जाता है कि भाई ये इस मोदी के विजिट में क्या ये सौदा आगे बढ़ेगा? उन्होंने बोला हाँ, हमें उम्मीद है कि बढ़ेगा।
शाम होते होते एक बिल्कुल नए सौदे पर प्रधानमंत्री फ्रांस के राष्ट्रपति से हस्ताक्षर कर देते हैं। नया सौदा क्या है? उसमें वो लिखते हैं कि अब हम एक सौ छब्बीस नहीं सिर्फ छत्तीस हवाई जहाज़ खरीदेंगे। अब पूरे के पूरे छत्तीस फ्रांस से बन के आएंगे, कोई हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स की फैक्ट्री में नहीं बनाया जाएगा, कोई ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं होगा। लेकिन ये भी कह देते हैं कि ये हवाई जहाज़ उसी तरह के होंगे बिल्कुल जो हमारा सौदा नेगोशिएट हो रहा था, वही वेपन्स होंगे, वही कॉन्फ़िगरेशन होगा, सब कुछ वही होगा, और जो सौदा हो रहा था उससे कम दाम में खरीदेंगे। ये जॉइंट स्टेटमेंट मोदी का और फ्रांसुआ होलैंड का दस अप्रैल को आता है। और उसके बाद ये पता लगता है तुरंत फ्रांस के मीडिया में ये खबर छपने लगती है कि ये सौदा इसलिए बदला गया क्योंकि प्रधानमंत्री अपने मित्र Anil Ambani की कंपनी को प्रमोट करना चाहते हैं। यानी कि दस अप्रैल को ये जॉइंट स्टेटमेंट होता है, सत्रह अप्रैल को फ्रांस की मीडिया में ये खबर छप जाती है कि ये इसलिए बदला गया कि प्रधानमंत्री मोदी अब अपने मित्र Anil Ambani की कंपनी को प्रमोट करना चाहते हैं। और अब ये बात खुलकर आ गई, क्योंकि उसके बाद क्या हुआ कि ये बिल्कुल एक नया सौदा था और इस नए सौदे में प्रधानमंत्री ने इंसिस्ट किया कि भाई पचास प्रतिशत इस सौदे का जो पैसा है वो हमारी हिंदुस्तान की कंपनी को ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट की तरह देना पड़ेगा और उसमें अधिकतर यानी उसका सत्तर प्रतिशत Anil Ambani की कंपनी को देना पड़ेगा। और ये बात, इस बात की पुष्टि बाद में फ्रांसुआ हॉलैंड ने करी और डेसॉल्ट कंपनी के बहुत सारे इंटरनल डॉक्यूमेंट्स निकले जिसमें सब में ये लिखा है कि भाई हमें, क्योंकि लोगों ने पूछा डेसॉल्ट कंपनी के लोगों ने कि भाई ये ये बोगस कंपनी Anil Ambani, इसके साथ हम लोग इसको हम कैसे कॉन्ट्रैक्ट दे सकते हैं, इसने तो कभी हवाई जहाज़ बनाया ही नहीं, इनकी सारी कंपनियां घाटे में चल रही हैं, ज़्यादातर बैंकरप्ट हो चुकी हैं, इनको क्यों, इनके संग क्यों हमारा कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है। तो उनके जो आला अफसर हैं उन्होंने बोला कि भाई ये तो हिंदुस्तान की सरकार ने कंडीशन लगा दी है कि अगर ये सौदा हमको मिलना है तो इसमें से ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट के नाम पर जो, जो ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट पचास प्रतिशत होंगे पूरे सौदे के, और उस पचास प्रतिशत का सत्तर प्रतिशत यानी कि ये साठ हजार करोड़ का आखिर में सौदा हुआ छत्तीस हवाई जहाज का। तीस हजार करोड़ के ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट हैं, इक्कीस हजार करोड़ के ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट एक Anil Ambani की कंपनी को दिए गए। तो उन्होंने बोला कि भाई हमारे पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, अगर हमको ये कॉन्ट्रैक्ट लेना है। फ्रांस के राष्ट्रपति ने भी ये बोला और डेसॉल्ट कंपनी के अफसरों ने भी ये बोला कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, भारत सरकार कह रही है कि ये अगर आपको ये सौदा चाहिए तो आपको Anil Ambani को देना पड़ेगा, तो इसलिए हमने Anil Ambani के संग कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। और धीरे धीरे ये बात निकल कर आई कि उसका दाम, हवाई जहाज का दाम जो कि पहले पाँच सौ करोड़ तय किया गया था, जब उनसे पूछा गया पारिकर साहब से तेरह अप्रैल को, यानी प्रधानमंत्री के ये सौदा करने के तीन दिन बाद, ये प्रधानमंत्री ने एक सौ छब्बीस का छत्तीस क्यों कर दिया, तो उन्होंने बोला कि शायद एक सौ छब्बीस का बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता। उनसे पूछा कितना पैसा लग जाता, तो नब्बे हज़ार करोड़ लग जाता। नब्बे हज़ार करोड़ का मतलब है सात सौ पंद्रह करोड़ का एक हवाई जहाज़। उन्होंने बोला सब उसके वेपन्स एक्सेसरीज मिलाकर नब्बे हज़ार करोड़ लग जाता, सब मिलाकर सात सौ पंद्रह करोड़ का एक हवाई जहाज़ होता वेपन्स वगैरह के साथ। अब बात निकल कर ये आई, एक बार तो सरकार ने, अभी तो ये सरकार ये कह रही है कि हम दाम बता नहीं सकते, लेकिन नवंबर दो हज़ार सोलह में, क्योंकि ये सितंबर दो हज़ार सोलह में फाइनली कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ और ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट्स भी उसी के साथ साइन हो गए, नवंबर दो हज़ार सोलह में <coughs> सरकार ने पार्लियामेंट में बोल दिया कि हाँ हमने छत्तीस हवाई जहाज़ का सौदा किया है और एक हवाई जहाज़ का दाम छह सौ सत्तर करोड़ होगा। लेकिन उसके कुछ दिन बाद रिलायंस कंपनी और डेसॉल्ट कंपनी दोनों ने प्रेस रिलीज में कहा कि नहीं, छत्तीस हवाई जहाज साठ हजार करोड़ के हैं, साठ हजार करोड़ में सौदा हुआ है, यानी कि एक हवाई जहाज सोलह सौ साठ करोड़ का है। अब दाम कैसे बढ़ गया? आप कह रहे थे कि आपने, आपके रक्षा मंत्री ने खुद बोला कि भाई ये, उन्होंने बोला कि मुझे नहीं पता, मोदी जी ने खुद सौदा कर दिया। उन्होंने बोला शायद इसलिए ये सौदा कर दिया कि एक सौ छब्बीस का दाम नब्बे हज़ार करोड़ होता है, यानी सात सौ पंद्रह करोड़ एक हवाई जहाज़ का। अब सवाल यह है कि सात सौ पंद्रह का सोलह सौ साठ कैसे हो गया?
तो अब ये कहा जा रहा है कि नहीं नहीं, हमने उसमें कोई मिसाइल लगवा दी है, हमने उसमें एक नया हेलमेट लगा दिया है। अरे भाई, पहले ये कहा गया था कि भाई एकदम उसी कॉन्फ़िगरेशन में उसी वेपन्स के साथ आएंगे जो <coughs> पहले डील में हो रहा था। पारिकर ने बोला कि सब चीज़ों के साथ दाम सात सौ पंद्रह करोड़ है, तो सात सौ पंद्रह करोड़ का सोलह सौ साठ कैसे हो गया? अब समझ में आ रहा है क्यों हो गया, क्योंकि मोदी ने जब डील को बदला, पहले वाली डील में तो कोई ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट था नहीं, क्योंकि वो तो हिंदुस्तान में बनने थे एक सौ आठ हवाई जहाज़ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में, तो कोई ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट हिंदुस्तान की कंपनियों को पुर्जा बनाने का नहीं देना था उसमें। अब मोदी ने बोला कि देखिए आपको पचास प्रतिशत तो आपको ऑफसेट कॉन्ट्रैक्ट देने होंगे और उस पचास प्रतिशत का सत्तर प्रतिशत हमारे आदमी को देना होगा, Anil Ambani को। तो उन्होंने बोला अरे भाई Anil Ambani तो कुछ बना ही नहीं सकता, इसको आप हम कह रहे हैं कि पूरे सौदे का पैंतीस प्रतिशत दे दो, कहाँ से दे दें, हमारे पास पैसा कहाँ से आएगा? तो मोदी ने बोला ठीक है, हम दाम बढ़ा देते हैं। और दाम उस तरह से सात सौ करोड़ से सोलह सौ साठ करोड़ हो गए। जब ये मामला दाम बढ़ाने का प्राइस नेगोशिएटिंग कमेटी में बोला गया कि भाई इसका बेंचमार्क प्राइस दुगना कर दो, एक साथ ए, एक झटके में बोल दिया गया कि इसका बेंचमार्क प्राइस दुगना कर दो। तीन अफसरों ने ऑब्जेक्ट किया, उन्होंने बोला कैसे दुगना कर दिया जाए, क्यों दुगना कर दिया जाए? तीनों को छुट्टी पर भेज दिया गया। जैसे आज CBIDirector को छुट्टी पर भेज दिया गया है, क्योंकि हमने एक सीबीआई को कंप्लेंट दी चार अक्टूबर को, हमने अरुण शौरी और यशवंत सिन्हा ने मिलकर, बहुत डिटेल्ड कंप्लेंट है और जिसमें साफ साफ बताया है कि इसमें सीधे सीधे अपराध हमारे भ्रष्टाचार विरोधी कानून में कमिट करे गए हैं और मोदी जी उसके प्राइम अक्यूज्ड हैं, क्योंकि मोदी ने बिना किसी रूल को फॉलो करे, कोई उनको अधिकार नहीं था कि रक्षा सौदे को बदल दें इस तरह से, बगैर कैटेगराइजेशन कमेटी के पास जाए, बगैर एयरफोर्स का ये कहे कि नहीं हमको एक सौ छब्बीस नहीं चाहिए छत्तीस चाहिए। एयरफोर्स ने तो कभी बोला नहीं उससे पहले कि भाई हमको एक सौ छब्बीस नहीं चाहिए, आप छत्तीस ही ले लीजिए। कैटेगराइजेशन कमेटी ने तो कभी बोला नहीं उससे पहले कि भाई आप मेक इन इंडिया ख़त्म कर दीजिए, आत्मनिर्भरता ख़त्म कर दीजिए, पूरे छत्तीस वहाँ से रेडी टू फ्लाई खरीद लीजिए। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने नहीं बोला, लेकिन मोदी जी ने अपने आप ये सौदा कर लिया और सिर्फ इसलिए कर लिया जिससे कि इक्कीस हजार करोड़ रुपए अपने आदमी Anil Ambani के जेब में डाले जा सकें। अब ये भ्रष्टाचार नहीं है तो क्या है? सीधा सीधा प्रिवेंशन ऑफ corruption एक्ट में सीधा भ्रष्टाचार है, सेक्शन सेवन और सेक्शन थर्टीन। सेक्शन थर्टीन को तो इन्होंने अब हटा दिया, एक और चीज़ कर दी है। अभी तीन महीने पहले उसमें संशोधन किए प्रिवेंशन ऑफ corruption एक्ट में और ये कह दिया कि कोई भ्रष्टाचार की जांच सीबीआई या कोई अन्य संस्था नहीं कर सकती जब तक कि सरकार की परमिशन ना ले ले। यानी कि चोर की तहकीकात करने के लिए चोर की ही परमिशन आप पहले लेंगे, तब फिर आप तहकीकात कर सकते हैं। <clears throat> तो हम लोगों ने चार चार अक्टूबर को एक बहुत बहुत ही गंभीर कंप्लेंट, यानी कि उसमें चवालीस छियालीस एनेक्शर्स हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स लगे हुए हैं, एक के बाद एक के बाद एक। चाहे सरकार कहती है कि भाई सीक्रेसी है, हम कुछ नहीं बताएंगे, ये तो बड़ा सीक्रेट रक्षा सौदा है, कुछ हम नहीं बता सकते, लेकिन हमने छियालीस डॉक्यूमेंट्स लगाकर कंप्लेंट दी है सीबीआई को। CBIDirector से हम लोग मिले चार अक्टूबर को। जब हम लोग मिलने गए और कंप्लेंट दी और उनको बताया कि कंप्लेंट में क्या लिखा है, उसके बाद सरकार ने बोला अरे CBIDirector तो बिल्कुल बदमाश हो गया है, इसने तो Prashant bhushan और अरुण शौरी से मिल लिया, कंप्लेंट ले ली Rafale सौदा सौदे के खिलाफ। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि उसको कल रात को क्यों हटाया गया, क्योंकि वो अब शायद इसकी जांच शुरू करने वाला था और जांच तो होनी नहीं है, जेपीसी बनना नहीं है। भाई ऑपोजिशन क्या मांग कर रही है? बोफोर्स में भी जेपीसी बनी थी, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, लेकिन इसमें तो किसी हालत में नहीं बन सकती। सीएजी कोई जांच नहीं कर सकता। सीएजी को बोल दिया गया कि तुम लोग जांच नहीं कर सकते इसकी, ये तो सौदा अभी दो हज़ार तेईस तक चलेगा, सौदा जब खत्म होगा उसके बाद आप जांच शुरू करेंगे। यानी कोई जांच नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि इसमें सीधे सीधे मोदी जी अपने यहां तक भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, पूरा भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, कोई रास्ता नहीं है बाहर निकलने का। अगर इसमें कोई जांच हो जाए सीधे जेल में जाएंगे।
तो इसलिए रातों रात सीबीआई डायरेक्टर को हटाने की जरूरत पड़ गई और ऐसे आदमी को सीबीआई का एक्टिंग डायरेक्टर बना दिया जिसके खिलाफ इतनी सीरियस कंप्लेंट्स हैं भ्रष्टाचार की, भ्रष्टाचारियों को प्रोटेक्ट करने की, जिसमें कि पूर्व सीबीआई डायरेक्टर जो आलोक वर्मा जिनको हटाया गया, उन्होंने बोला था कि ये बहुत ही सीरियस कंप्लेंट्स हैं और इसके चलते हुए इसकी जांच होनी चाहिए ये नागेश्वर राव की, और इसको सीबीआई में नहीं रहना रहना चाहिए। उसके बावजूद ऐसे आदमी को सीबीआई का डायरेक्टर बना दिया। जैसे पहले राकेश अस्थाना को सीबीआई का स्पेशल डायरेक्टर बना दिया था, जबकि सीबीआई के डायरेक्टर ने खुद बोला कि भाई हम लोग खुद, सीबीआई खुद इसकी भ्रष्टाचार की जांच कर रहे हैं, बीस हजार करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस में, उसमें हम इसकी जांच कर रहे हैं, इसकी डायरी मिली है, चार करोड़ रुपए इसको दिए गए हैं नकद, तो इसलिए इसको यहाँ पर स्पेशल डायरेक्टर नहीं बनाना चाहिए। लेकिन फिर भी सरकार ने उसको स्पेशल डायरेक्टर बना दिया और उसका नतीजा ये हुआ कि आज उसके खिलाफ सात केस सीबीआई खुद इन्वेस्टिगेट कर रही है। और उसको बचाने के लिए अब पहले तो <clears throat> उसको बचाने के लिए और रफ, Rafale सौदे में कोई इन्वेस्टिगेशन ना हो जाए उसको रोकने के लिए रातों रात सीबीआई डायरेक्टर को हटाकर और एक भ्रष्ट अफसर को सीबीआई का डायरेक्टर बना दिया गया। और ये कहते हैं कि नहीं नहीं हमने सीवीसी से परमिशन ले ली है। अरे सीवीसी को कोई अथॉरिटी नहीं थी। जब ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि भाई सीबीआई को सरकार के चंगुल से निकालने के लिए ये ज़रूरी है कि सीबीआई के डायरेक्टर की नियुक्ति एक हाई पावर्ड कमेटी करे जिसमें प्रधानमंत्री, लीडर ऑफ ऑपोजिशन और सी ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। और इन्होंने ही पहले इन्होंने पहले राकेश अस्थाना को बना दिया था एक्टिंग डायरेक्टर, बिल्कुल गैर कानूनी तरीके से, बगैर कमेटी के पास गए जाए। हम लोगों ने उसको चुनौती दी सुप्रीम कोर्ट में, तब उसको हटाया गया और उसके बाद इस हाई पावर्ड कमेटी ने आलोक वर्मा का चयन किया। अब बगैर हाई पावर्ड कमेटी के पास गए हुए लोकपाल एक्ट में साफ साफ लिखा है कि अगर आप डायरेक्टर को ट्रांसफ़र भी करना चाहते हैं तो उसी हाई पावर्ड कमेटी की परमिशन लेनी पड़ेगी। लेकिन बगैर उसकी परमिशन लिए ये कहते हैं नहीं नहीं हमने सीवीसी से पूछ लिया। अरे भाई सीवीसी के पास तो कोई पावर नहीं है सीबीआई डायरेक्टर को हटाने की या ट्रांसफ़र करने की। और दूसरी बात, ये तो वही सीवीसी है जिसने मोदी के बिरला सहारा के डॉक्यूमेंट छुपा दिए थे जब ये इनकम टैक्स में थे। ये वही सीवीसी है जिनको कि जब आलोक वर्मा ने बोला कि भाई ये नागेश्वर राव, इसके खिलाफ बहुत सीरियस कंप्लेंट्स हैं और इसको यहाँ सीबीआई से हटाना चाहिए, तो उस डायरेक्टर ने बोल, सी वी सी ने बोल दिया कि नहीं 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 नहीं, इसको हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसको प्रोटेक्ट कर लिया और उसी को आज सीबीआई डायरेक्टर बना दिया गया। तो इसलिए ये सौदा जो है सिर्फ भ्रष्टाचार का मामला नहीं है। देखिए बोफोर्स में क्या हुआ था, चौंसठ करोड़ रुपए के कमीशन दिए गए, उसमें कोई हमारे सुरक्षा से समझौता नहीं किया गया था, उसमें हमारे आर्मी की रीढ़ नहीं तो, तोड़ी गई थी। इसमें क्या हुआ, कम से कम इक्कीस हजार करोड़ के कमीशन का घोटाला है। चौंसठ करोड़ बनाम इक्कीस हजार करोड़, पहली बात। दूसरी बात, आपने हमारे एयरफोर्स की रीढ़ तोड़ दी। एयरफोर्स पिछले पंद्रह साल से कह रही है कि हमको एक सौ छब्बीस हवाई जहाज चाहिए, हमारी स्ट्रेंथ पूरी डिप्लीट हो चुकी है, और इसी वजह से अब इन्होंने छत्तीस के बाद एक सौ दस नए हवाई जहाज का फिर से टेंडर इशू किया है। क्यों? क्योंकि इनको पता है कि एयरफोर्स बार बार ये कह, पिछले पंद्रह साल से कह रही है कि हमको एक कम से कम एक सौ छब्बीस हवाई जहाज चाहिए। अब आपने, मोदी जी ने, क्योंकि आप Anil Ambani को कमीशन दिलवाना चाहते थे इक्कीस हजार करोड़ का, तो आपने वो सौदा खत्म कर दिया एक सौ छब्बीस का और छत्तीस का सौदा कर दिया, तो आपने हमारे एयरफोर्स की रीढ़ तोड़ दी और हमारे सुरक्षा से समझौता कर दिया। ये गद्दारी नहीं है तो और क्या है? अगर इसको गद्दारी नहीं कहते तो किसको हम गद्दारी कहते हैं? अगर कोई अपने कोई क्रोनी को इक्कीस हजार करोड़ का कमीशन दिलवाने के लिए हमारे एयरफोर्स की रीढ़ तोड़ दे और उसके बाद हमारे सुरक्षा से समझौता कर ले, तो इससे बड़ी गद्दारी क्या हो सकती है देश के साथ? और अब उसको छुपाने के लिए कि उसमें जांच ना हो जाए, आप रातों रात सीबीआई के डायरेक्टर को बदल देते हैं बिल्कुल गैरकानूनी तरीके से, क्योंकि वो डायरेक्टर एक इंडिपेंडेंटली काम कर रहा है, सरकार की हर बात नहीं मान रहा, इस वजह से आप उसको रातों रात हटा देते हैं क्योंकि आपको ये डर है कि कहीं वो Rafale की जांच ना कर ले। तो ये बहुत ही बहुत ही बड़ा, मतलब इस देश में सबसे बड़ा रक्षा का घोटाला तो है ही है, लेकिन इस देश में प्रधानमंत्री के द्वारा ऐसी गद्दारी मैंने तो पहले कभी नहीं देखी।